अस्सलाम वालेकुम my dear friend, कैसे हैं आप? आज फिर हाजिर हूँ Bitcoin यानी cryptocurrency के सारे कॉइन्स के weekly analysis लेके आपकी खिदमत में। और मैंने कहा था कि क्रैश होने वाली है मार्केट, निकल जाओ निकल जाओ निकल जाओ। मेरी बात किसी ने नहीं मानी। ज़रा कमेंट तो चेक करें लोगों के, लोगों ने कितनी गालियां दी थी, कितना बुरा भला कहा था मुझे। और अब देखें मार्केट की कंडीशन। अब वो, वो जो कहता था कुछ नहीं होता, वो जो कहता था कुछ नहीं होता, अब वो रोता है चुप नहीं होता। ये हाल हो गया उनके साथ। My dear friends, Bitcoin की मार्केट बुरे तरीके से क्रैश हुई और बाकी जितने भी अल्ट कॉइन्स हैं वो सब के सब बुरे तरीके से गिरे। कुछ तो इतना गिरे कि वो हमारी नज़रों के सामने से गिर गए। बाइनांस एक्सचेंज से डी इंडेक्स हो गए, एम एक्स सी से, और जितनी भी एक्सचेंजेस ने सब ने उनको उड़ा के रख दिया और वो कॉइन जीरो की बजाय दुनिया से डिलीट हो गए। इस तरह की तमाम मालूमात और आने वाले वीक में कौन से कॉइन्स में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, कौन से कॉइन्स में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, इन्वेस्ट करना भी चाहिए या नहीं, सारी डिटेल इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। एक सेकंड भी स्किप नहीं करना, वरना आपके डिसीजन लेने में आपसे गलती हो सकती है। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। My name is Raheel Nawaz and welcome to ForexUstaad.com. Okay my dear friends, सबसे पहले हम थोड़ा सा जायजा ले लेते हैं कि पुराने वीक में यानी कि पिछले वीक में हुआ क्या था, क्रैश कैसे हुआ था। यहाँ पे देखें ऑलमोस्ट बीस परसेंट हमारा जो है BTC गिरा है, अथीरियम पच्चीस परसेंट तक गिरा है, इक्कीस से पच्चीस परसेंट तक। इसी तरह BNB है, इसी तरह XRP twenty five से थर्टी परसेंट गिरा है, इसी तरह कार्डानो है। ये बाकी जितने भी कॉइन हैं ऑलमोस्ट कोई पच्चीस परसेंट, तीस परसेंट, पैंतीस परसेंट, चालीस परसेंट गिरा है। और अभी तो मैं नीचे नहीं जा रहा। लूना कॉइन की आपने अपडेट ले ली होगी। लूना कॉइन इतना गिरा इतना गिरा कि वो डी इंडेक्स हो गया। एक सौ बीस डॉलर से डायरेक्ट जीरो पे आया है और जीरो के बाद डी इंडेक्स हो गया है और उसको उड़ाना पड़ा है। वो इतने बुरे तरीके से गिरा और इसकी वार्निंग मैं लास्ट टू वीक से आपको दे रहा था और आप लोग मेरा मजाक उड़ा रहे थे। खैर, पुरानी बातों को छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं कि आगे Bitcoin में क्या होने वाला है और क्या हमें इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या नहीं। अच्छा जी, तो इसके लिए हम चलते हैं सबसे पहले Fear & Greed Index में। इस टाइम आप देखें कि जो हमारा फियर है, एक्सट्रीम फियर चल रहा है और फियर दस पे चल रहा है। That mean कि दुनिया में बहुत डर बन गया जी। इसको कहते हैं एक्सट्रीम फियर। एक्सट्रीम फियर पच्चीस से स्टार्ट होता है और इस टाइम दस पे, यानी कि अपनी इंतहा पे खड़ा है। यानी कि पूरे के पूरी दुनिया में इन्वेस्टर इस टाइम डरा पड़ा है और BTC के कोई करीब भी नहीं जा रहा। अच्छा जी, सबसे पहले हम चलते हैं BTC के पेयर पे और देखते हैं कि Bitcoin में अब क्या कंडीशन है। मंथली में देखोगे तो आपको नजर आएगा कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कहा था, चालीस हज़ार पे कह दिया था आपको। वीडियो पे यकीन ही वीडियो देखो पहले जाकर यूट्यूब पे, फिर बात करो, फिर कमेंट करो। चालीस हज़ार पे कह दिया था कि Bitcoin की मार्केट गिरने लगी है और आज देख लो पच्चीस हज़ार का लो लगा दिया। मैंने अट्ठाईस हज़ार की प्रेडिक्शन की थी, पच्चीस हज़ार का लो लगा दिया, तीन हज़ार उससे भी गिर गई है मार्केट। और ये फुल फुल बैरिश वीक मंथ है, ठीक है जी। आज वो वीकली में दो वीक से कहा था गिरेगी, दो तीन वीक से कहना स्टार्ट किया है, और देखो दोनों एक्सट्रीम लेवल के बैरिश वीक्स हैं, और ये पच्चीस हजार दो सौ यानी कि तीन सौ तक का लो लगाया है इसने, और अब ये ऊपर जाना स्टार्ट हुई है। वीकली में हो गया, अब डेली में आ जाते हैं हम जी। ले जी, डेली में आपको नजर आ रहा है कि कल मार्केट ने डोजी बनाई है जी, डोजी। डोजी का क्या मतलब है, आज ये अगर मार्केट बुलिश क्लोज हो जाती है तो अगले कुछ दिन तक मार्केट के बुलिश रहने के चांसेस हैं, क्योंकि मार्केट बहुत बुरे तरीके से बहुत दिनों से गिर रही है। तो अब क्या, अब ये देखिए मार्केट मेरे ग्रीन एरिया में है, जो कि मेरा फुली एक मेजर सपोर्ट जोन है, तो उस सपोर्ट जोन के अंदर मार्केट दाखिल हो चुकी है। जैसे ही उस मार्केट ने मेरा जो येलो एरिया ब्रेक किया है तो वो मेरे ग्रीन एरिया में आके स्टे किया है। अब यहाँ पे देखें मार्केट अपने आप को रिपीट करती है, हिस्ट्री अपने आप को रिपीट करती है। हिस्ट्री में क्या हुआ था, हिस्ट्री में ये हुआ था कि मार्केट अठतीस हज़ार से लेके उनतीस हज़ार की रेंज में फंसी थी। ये कब फंसी थी? आ, ये दिसंबर 2020 से लेके तो फरवरी 2021 तक फंसी रही, तीन महीने तक। अब मार्केट जो है अगेन उसी लेवल पे आ गई। तो ये अचानक नहीं हो सकता कि एकदम से मार्केट नीचे आई और एकदम से ही ऊपर चली जाए, ऐसा नहीं हो सकता। तो जो अब आप ये परेशान कि आप डिसीजन क्या लें, देखो यार अब मार्केट अगर सपोर्ट लेवल पे आ गई है तो हल्का फुल्का बाइंग करके इससे प्रॉफिट कमाया जा सकता है, बट लॉन्ग टर्म के लिए नहीं। अभी मार्केट अभी मुझे जो लग रहा है मार्केट जो अभी थोड़े दिन तक पंप कर सकती है। अभी बहुत ज़्यादा यूट्यूबर कह रहे हैं कि it's best time to buy, BTC going to pump वगैरह वगैरह, ये सब फजूल है, कोई नहीं BTC पंप करने वाला अभी फिलहाल, सब्र करो। देखो ये अभी बत्तीस हज़ार तीस हज़ार तक तो जा सकता है, लेकिन उसके बाद अगेन मार्केट ने अपने लो को एक दफ़ा दोबारा टेस्ट करना है और पच्चीस हज़ार छब्बीस हज़ार की रेंज में दोबारा इवन बाईस हज़ार को भी दोबारा मार्केट टच कर सकती है, नया लो भी क्रिएट कर सकता है। फिर क्या करोगे आप अगर वो बाईस हज़ार पे आ गई तो? तो फूल ना बनो, देखो जरा, सोचो समझो कि मार्केट में चल क्या रहा है। तो अभी फेयर है, सेलर अभी भागेंगे, सेलर एंटर होंगे, बायर अभी भागेंगे, अभी इन्वेस्टमेंट नहीं होने वाली इतनी जल्दी। क्योंकि आपने देखा रशिया ने अपने पेमेंट मेथड दे जितने भी लाइक वेब मनी, सबसे फेमस पेमेंट मेथड है web money, web web money पूरी दुनिया में ब्लॉक हो चुका है इस टाइम, रशियन कंपनी है। इसी तरह एक्सचेंजेस, जो जो रशिया की एक्सचेंजेस होंगी यूएस उनको बैन करेगा, और जो जो पूरी दुनिया की एक्सचेंजेस होंगी रशिया उनको बैन करेगा अपनी कंट्री में। तो ये रशिया और अमेरिका की जंग में पूरी दुनिया पिस रही है और आप पिस रहे हैं। जंग रशिया और यूएसए यूक्रेन की है, और नुकसान यूरोप समेत पूरी दुनिया को हो रहा है। वो लोग नुकसान में, वो लोग प्रॉफिट में ही हैं, हम लोग पिस रहे हैं, मानो मेरी बात। तो अभी इतनी जल्दी आप बाइंग का डिसीजन ना लें। अगर आपने पच्चीस हज़ार से BTC को बाय नहीं किया तो होल्ड ऑन, अभी मार्केट अगेन पच्चीस हज़ार को टच करेगी and you will get chance again chance कि मार्केट को आप दोबारा से बाय कर सकें। तो यहाँ पे देखें एक बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल का जो है वो हमारे पास एक लेवल है, ये सत्ताईस हज़ार था, लेकिन इसको मैं थोड़ा सा और नीचे लेके आना चाहूँगा अगेन पच्चीस हज़ार पाँच सौ तक। मार्केट तो बाईस हज़ार तक भी गिर सकती है, लेकिन मैं नहीं उसके हक में फ़िलहाल। तो मैं ये चाहता हूँ कि मार्केट अगेन आके इसको टेस्ट ही कर ले, चाहे इसको क्रॉस ना करे, चाहे इसको ब्रेक ना करे, इसको टेस्ट कर ले। उसके बाद मैं बत्तीस पैंतीस हज़ार तक का प्रॉफिट टेकिंग, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़, क्या कहा, बत्तीस तैंतीस पैंतीस हज़ार तक का प्रॉफिट टेकिंग करूंगा। नो, लॉन्ग टर्म नहीं। ये यहाँ पे जो देखे ना, लॉन्ग टर्म और होता है। अब ये जो सिग्नल है मेरा, ये वेरी शॉर्ट टर्म है। अगर यहाँ से मैं एंटर होता हूँ तो बत्तीस पैंतीस हज़ार तक मैं विड्रॉ कर जाऊंगा, अपनी प्रॉफिट टेकिंग कर लूंगा, छोटे छोटे टेक प्रॉफिट लूंगा। अब मार्केट जो है वो इस एरिया में फंस सकती है अगले तीन महीने के लिए। फिर क्या करेंगे आप, तो स्कैल्पिंग करें, छोटी छोटी बाइंग लें, छोटी छोटी जो है वो सपोर्ट लेवल से बाइंग करें। सेलिंग में रिकमेंड नहीं, सेलिंग नहीं करनी है आपने किसी भी तरीके से। BTC में सेल में नहीं आपने फंसना। अगर आप BTC में सेल में फंस गए तो एक ही झटका आपका अकाउंट पूरे का पूरा वॉश कर देगा। सो, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। मैंने अपनी जो कल वीडियो अपलोड की थी लूना और टेरा क्यों स्कैम कर गए, क्यों वो जो है वो डी इंडेक्स हो गया कॉइन, वो वीडियो जाकर लाजमी देखें। ये ऊपर आई के बटन पर भी प्रेस करके आप वीडियो वो देख सकते हैं। उस वीडियो में मैंने कुछ कॉइन सजेस्ट किए हैं जो कि आने वाले दिनों में आपको अच्छा प्रॉफिट दे सकते हैं, वो आप बाय कर सकते हैं। और वो कॉइन सजेस्ट किए हैं जो लेस देन वन डॉलर है। सो वो कॉइन बाय करने हैं जो लेस देन वन डॉलर हो, ये ना हो आपको 120 का ले लें और फिर बाद में जीरो हो जाए और आपकी ज़िंदगी तबाह हो जाए। मैंने जो खबर सुनी है, अल्लाह करे वो गलत ही होगा, लोग सुसाइड कर रहे हैं। देखें ये ट्रेडिंग का बिजनेस है, learn it before entering the market. Learn करने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल पे जाएं, जहां पे आपको हर तरह की ट्रेनिंग अवेलेबल है, मिल जाएगी। और हम ये जो ट्रेडिंग कर रहे होते हैं वो हम फॉरेक्स में कर रहे होते हैं, जिसमें हमारा अकाउंट वॉश होने के खतरे नहीं होते। स्टॉप लॉस के साथ हम मार्केट में जल्दी से बाहर हो जाते हैं, जल्दी एंटर हो जाते हैं। और जो लॉन्ग टर्म के लिए होते हैं वो जो है ना वो अलग चीज़ है, जो बाइनांस और एमएक्स वो एक डिफरेंट चीज़ है। एनी हो, तो अब आपको क्या करना है, आपने आप छोटे छोटे बाइंग लें, जंक्स लें और मार्केट का तमाशा देखें। आ, उसके तमाशा देखने के लिए आप आ जाएं डेली पे।
डेली पे आ जाएं और डेली पे भी अगर आपको ट्रेडिंग समझ नहीं आ रही तो एच फोर या फिर एच वन पे भी आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। थोड़ा सा मैं इसको क्लीन करूंगा ताकि आपको समझा सकूं। ये देखें तो मार्केट की यहाँ पे एक जो है वो रेजिस्टेंस बन रही है, तो यहाँ से आप मार्केट को सेल साइड देख सकते हैं। जैसे ही वो इकतीस हज़ार बत्तीस हज़ार की रेंज में आए, लेकिन वो जब नीचे आए तब बाय करना है, ऊपर से सेल नहीं करना। तो मैं आपको क्या एडवाइस कर रहा हूँ, सेल की ट्रेड ना लें, हमेशा बाय की ट्रेड लें BTC में एट the spot, क्योंकि मार्केट अपने लो पे आई हुई है। यहाँ पे सेल में फंस जाओगे तो दफन हो जाओगे, यहाँ पे सेल में नहीं फंसना, बाय में फंस जाओ कोई मसला नहीं, निकल जाएंगे उससे, ठीक है जी। तो ये, ये आप कर सकते हो, ठीक है। तो अट्ठाईस हज़ार, सत्ताईस हज़ार, छब्बीस हज़ार, उनतीस हज़ार से बाइंग कर लो, बत्तीस हज़ार, तैंतीस हज़ार, पैंतीस हज़ार से विड्रॉ कर जाओ। तो ये एक लेवल्स हैं जो मैंने आपको बता दी हैं। एनी हो, तो इसमें स्कैल्पिंग का बड़ा अच्छा आइडियल टाइम है। आप एम फिफ्टीन में बड़ी अच्छी स्कैल्पिंग कर सकते हैं। जैसे ही मार्केट वो नीचे आए अपने सपोर्ट जोन में, आप इसको बाइंग कर सकते हैं, ठीक है जी। तो ये एक है। उसके बाद हमारे जो दूसरे कॉइन आ जाते हैं, मैं उनके बारे में बात कर लेता हूँ। जैसा कि अथीरियम है, तो अथीरियम को आप जो है, मैं अठारह सौ से बाय करना चाह रहा था, तो मेरा वो ड्रीम पूरा हो गया कि मैं इसको अब मैं आ, आपको बता दूं कि अथीरियम भी जो अपने लो पे आया हुआ है, लेकिन आ, ये लो कौन सा है जी? ये लो है दो हज़ार इक्कीस, जुलाई दो हज़ार इक्कीस, जून दो हज़ार इक्कीस एंड मई दो हज़ार इक्कीस। मार्केट को जो है इसको टेस्ट किया है और मार्केट को फिलहाल इतना स्ट्रेंथ नज़र नहीं आ रही कि इसको ब्रेक करे, लेकिन ये अगले कुछ दिनों तक यहाँ पे घूमेगी, तो आप यहाँ से अपनी बाइंग ले सकते हैं। लेकिन अगेन मैं अगेन बात कर रहा हूँ, बाय सेल बाय सेल आराम से, यहाँ पे लॉन्ग टर्म नहीं। अभी मार्केट BTC के ऊपर जाने के कोई चांसेस नहीं है अगले पाँच छः महीने तक। अच्छा, ये ट्रॉन है, टी आर एक्स ही है, ये देखें ये नीचे गिरा है काफ़ी ज़्यादा और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स पे आया है। ये इस तरह के कॉइन जो सेंट्स में मिल रहे हैं उनके अंदर इन्वेस्टमेंट करें, उनको बाय करें। तो ये कॉइन अगर आपको ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव का मिल रहा है पाँच सेंट का तो ले लें, अगर नहीं मिल रहा तो पेंडिंग ऑर्डर लगा दें। बी एम बी है और बी एम बी ने भी वही डोजी बनाई है, दो सौ पचास से आपको मिले तो इसको आप स्कैल्पिंग करके या लॉन्ग टर्म के लिए बाय कर सकते हैं। लेकिन अभी भी रुक जाइएगा, लॉन्ग टर्म के लिए ना कीजिएगा, शॉर्ट टर्म के लिए प्रॉफिट टेकिंग करें। आ, ये कॉइन है जी एक एक्स आर पी रिपल, इसको बिल्कुल ना बाय कीजिएगा, चाहे आपको बीस सेंट का क्यों ना मिले, ये फजूल कॉइन है, ठीक है जी। इसके अलावा हमारे पास कॉइन केक कॉइन है, ये आप ले सकते हैं, लेकिन ये महंगा है आल दो। मैं आपको सजेस्ट करूंगा ऐसे कॉइन आप परचेज करें जो कि आपको मिले लेस देन वन सेंट। अच्छा, नेक्स्ट जो कॉइन गिर सकते हैं, जो डी इंडेक्स हो सकते हैं और मार्केट से आउट हो सकते हैं, उनमें से एक Doge coin, Doge coin, Shiba coin, ये ऐसे कॉइन है ये जो मार्केट में बड़ी जल्दी डी इंडेक्स होने वाले हैं और इनका कोई फ्यूचर नहीं है, ठीक है जी। इसके अलावा आप सोलाना बाय सोलाना पे ट्रेडिंग कर सकते हैं, पोल्का डॉट पे कर सकते हैं। ये देखें लूना कॉइन डी इंडेक्स हो चुका है, सो माय डियर फ्रेंड्स, आपने इन कॉइन्स के ऊपर ट्रेडिंग करनी है और जो आपको मैंने बताया लॉन्ग टर्म के लिए भी बाय नहीं करना, उससे आपने बाज रहना है। मजीद अभी कोई नया लो लगने के या नया हाई लगने के चांसेस नहीं है, मार्केट इधर स्कैल्पिंग करेगी। अब मेरी वीडियो कैसी लगी आपको, ज़रा इसके बारे में कमेंट करके बताएं। और आपके लूना कॉइन में कितने पैसे डूबे हैं, अगर किसी दोस्त के डूबे हैं उसको उस, इस वीडियो के नीचे टैग करो, ठीक है जी। और मुझे बताओ आप मेरी राय से मुत्तफिक हो या नहीं, आपको ये वीडियो कैसी लगी, फीडबैक दें। अगर अच्छी लगी तो दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दें, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।